पंडित बीवी को कहता है कि देख लो, कल की बात सारे गांव में फैल गई है, आज कोई भी चढ़ावा नहीं आया। बीवी अब फिर से भूखे पेट और जिस्म में गड़ते पति के तीखे दांतों के बारे में सोचती है तो कांप जाती है। कोई दोपहर के बाद का वक्त होगा। घर के बाहर Baal Bhagwaan की जय के नारों की आवाजें सुनकर पंडित हड़बड़ाकर उठ बैठता है। बाहर का दरवाजा खोलता है। वही कल वाले तीन लोग हैं जिनकी आज सुबह सेशन कोर्ट में तारीख थी। पीछे गांव वालों की भीड़ है। लाला, रतन और मास्टर जी की बाँछें खिली हुई हैं। मोटा मर्द फिर नारे लगाता है, Baal Bhagwaan की जय। लोग गला फाड़कर जवाबी नारा लगाते हैं। पंडित हैरान है कि हुआ क्या। मोटा, उसकी पत्नी और जवान लड़का पंडित के पांव छूते हैं। मोटा बताता है, पंडित जी Baal Bhagwaan ने हमें बचा लिया। कल क्या ठीक वचन बोले उन्होंने, न जीत होगी न हार। आगे की बात उसकी बीवी बोलती है, वही हुआ जो भगवान ने कहा था। छोटे भाई ने हमारे खिलाफ केस वापस ले लिया और सुलहनामा हो गया। आगे की बात लड़के ने बताई, Baal Bhagwaan ने चाचा को उसके पाप की पनिशमेंट दी। कल ही उसके लड़के को हार्ट अटैक हुआ, बास्टर्ड डर गया, आज सुलह कर ली। उसने दोबारा से पंडित जी के पांव छुए, Baal Bhagwaan के दर्शन करा दें, हमें तो उन्होंने मिट्टी में मिलने से बचा लिया। पंडित जी फिर नाटक पर उतर आए, नहीं, भगवान सो रहे हैं, उन्हें जगाना मना है। औरत ने पंडिताइन की तरफ देखा, गला बिल्कुल खाली है। अपने गले से सोने का हार उतारा और उसके गले में डालते हुए कहा, भगवान जी की मां और गला बिल्कुल खाली? ना जी ना। पंडित को साफ दिखा कि सोने की चमक की वजह से बीवी की छाती और सफेद और और उजली हो गई। सूरज डूबने के बाद वाले दृश्य उसके दिमाग में कूद रहे हैं। मांस में खुबने के लिए दांत किटकिट कर रहे हैं। पंडित जी भगवान के दर्शन करे बिना तो हम नहीं जाएंगे, मोटे आदमी ने आंगन के फर्श पर बैठते हुए कहा। पंडित ने बीवी के गले में पड़े सोने के हार को देखा और संकेत करती मास्टर जी की आंखों की ओर देखकर हाँ कर दी। दरवाजे का कुंडा खोला। भगवान सो रहे हैं। चेहरे पर भरे पेट वाली शांति है, सुख है। छोटी बहन पंखा झाल रही है। उसने होठों पर उंगली रखकर सबको न बोलने का इशारा किया। लोग चुपचाप उनकी चारपाई के पास बैठ गए। उन तीनों ने भगवान के पैरों के पास माथा रखा। इतने लोगों के वहां होने से लड़के की इंद्रियों ने सुप्तावस्था में भी ये चीज ग्रहण कर ली। वो आंखें खोलता है और हैरान है कि उसके कमरे में भीड़ क्यों है। तभी वो मोटा आदमी नारा लगाता है, Baal Bhagwaan की जय। सारे लोग नारे का जवाब देते हैं। वो आदमी लड़के के पैर पकड़कर उन पर सर रखता है। लड़का झटके से पैर पीछे कर लेता है, उठ बैठने के लिए हिलता है। वो डर गया है कि ये मोटा जरूर उसे मारेगा। पंडित गरजता है, भगवान को छूने की हिम्मत कैसे पड़ी? दिमाग घास चरने तो नहीं चला गया? पीछे हटकर बैठो। वो बेटी के हाथ से पंखा लेता है और उसकी जगह बैठकर झालना शुरू कर देता है। लड़का आश्वस्त हो जाता है। पिता के होते हुए वो मोटा उसे मार नहीं सकता। उसकी औरत पूछती है, पंडित जी हम भगवान की क्या सेवा करें? मौका तो आपको देना ही पड़ेगा।
पंडित पारसी थिएटर का फिकरा मारता है। भगवान पैसे से नहीं मिला करते और मिल जाएँ तो पैसे नहीं लिया करते। उन्हें देना है तो बस सच्चे दिल से श्रद्धा दो, इज़्ज़त दो, मान दो। उन तीनों के चेहरों पर निराशा बैठ गई। लोग धीरे धीरे आपस में बातें कर रहे हैं कि बेचारे ठीक ही तो निराश हैं। लाखों का महीने का कारोबार बच गया, Baal Bhagwaan ने बचा दिया। अब कुछ करेंगे नहीं तो हमेशा डर लगा रहेगा कि कहीं फिर से सब कुछ स्वाहा न हो जाए। मोटे की औरत मास्टर जी से कहती है, आप ही कुछ कहें, पंडित जी को जरा राज़ी करें। कुछ किए बिना हमारी आत्मा में ठंड कैसे पड़ेगी? इसके पहले कि मास्टर जी कुछ कहें, पंडित गड़गड़ करती आवाज़ में कहता है, नहीं, कुछ नहीं, सब जाओ। इतने लोगों के मुट्ठी में होने का नशा उस पर सवार हो गया है। सब चुप। लड़के के बंद दिमाग पर लगा ताला हिलना शुरू हो जाता है। दोपहर को सोने से पहले जो नया शब्द उसने सीखा था, वो बाहर आने के लिए छलांगे लगा रहा है। वो बोलने के लिए मुँह खोलता है, लेकिन शब्द होठों पर से पहले फिसल जाता है। वो कसकर आँखें बंद करता है, सिर हिलाता है और ताला ज़ोर ज़ोर से हिलता है। शब्द नीचे खिसकता है, उछलकर होठों पर आ जाता है। वो मुस्कुराता है, आँखें खोलता है और धीमी आवाज़ में कहता है, ईंट ईंट ईंट। लोगों के चेहरों पर हैरानी, पंडित हैरान, वो तीनों हैरान। मोटा आदमी पंडित से पूछता है कि भगवान क्या कह रहे हैं? उसकी आवाज़ डरी हुई है। भगवान कहीं वो तो नहीं कह रहे कि उसके काम पर ईंट पत्थर? पंडित की समझ में भी कुछ नहीं आ रहा। वो मदद मांगती आँखों से मास्टर जी की तरफ़ देखता है। लड़का फिर कहता है, ईंट ईंट ईंट। वहाँ बैठे लोग अब बिल्कुल डर गए हैं। Baal Bhagwaan किसी खतरे या बुरी खबर की चेतावनी दे रहे हैं। मास्टर जी के दिमाग में खट से ईंट और मकान का रिश्ता जुड़ जाता है। वो उस मोटे को बताता है कि बारिशों में Baal Bhagwaan का कमरा टपकता है। शायद वो इसे पक्का करवाने को कह रहे हैं। भगवान भक्तों से हमेशा संकेत भाषा में बात करते हैं। लोग हाँ हो करते रहे। मोटा आदमी पूछता है, क्यों भगवान? आपकी क्या यही आज्ञा है? लड़के के दिमाग से वही वाक्य फिर बाहर आता है और वो फिर कहता है, ईंट ईंट ईंट। सुनो जी, सारा मकान पक्का करवा दो। हमारे भगवान कच्चे मकान में रहें, थू है हम पर। भगवान ने आँखें बंद कर ली हैं। सब बाहर निकलते हैं। मोटा इस तीन कमरे वाले कच्चे मकान को आँखों से अंदाज़ा लगाकर कहता है, हाथ जोड़ता है, पंडित जी, मैं कल ही दस हज़ार ईंटें भेज दूँगा। कम पड़े तो खबर करवा देना और आ जाएँगी। उसका जवान लड़का कहता है, पापा, सीमेंट भी भेजना है, ब्रिक्स विल नॉट डू. कचहरी में सुलहनामा हो जाने के बाद उसे हौसला हो गया है कि अब लंबी कार उसके पास रहेगी। उसकी माँ कहती है, भगवान कभी खबर भेजा करते हैं क्या? हम हर इतवार यहाँ आया करेंगे, जो कमी बेशी रह जाएगी खुद देख लेंगे, भगवान तो कुछ बोलते नहीं।
पंडित ने भगवान के कमरे का दरवाज़ा बाहर से बंद कर दिया है। वो तीनों दहलीज पर माथा टेकते हैं। औरत धीरे से बेटे से कुछ कहती है, वो पर्स से सौ के पाँच नोट निकालता है और पंडिताइन के हाथ में पकड़ाकर उसकी मुट्ठी बंद कर देता है। माताजी, अब ना न करें, ये भगवान के लिए नहीं, सारे गाँव में आप हमारी तरफ़ से मिठाई बांट दें। अब उनका घर पक्का है। दीवारों, दरवाजों पर रंग रोगन है और उनसे गरीबी की बू नहीं उगती। अब उन सबके चेहरे गोल मटोल और भरे भरे हैं, भूख की चुगली नहीं करते। अब पंडित की कल्पना में मकान की जगह ज़मीन ने ले ली है और उसे ज़मीन लेने की जल्दी है, लोगों को सच का पता भी चल सकता है। जब चल गया तो खेल खत्म, पैसा हजम। अब सिर्फ़ रविवार को ही लोगों को Baal Bhagwaan से मिलने की इजाज़त है। उनकी प्रसिद्धि अब गाँव से बाहर निकलकर शहरों में भी फैल गई है। शहर के लोग भी जादू टोने, साधु साध के मुआमले में गाँव के लोगों से कम बेवकूफ़ नहीं होते, बल्कि एक कदम आगे ही होते हैं। लाला की दुकान के साथ अब पक्का कमरा बन गया है। मेज, कुर्सियाँ, छत पंखा और रेडियो भी लग गया है। जो भगत भाई शहर से आते हैं, अब इस कमरे में बैठकर ठंडा गरम पीते हैं। जनसंपर्क का विभाग तो शुरू से मास्टर जी ने संभाल रखा है। लाला ने एक बार उनसे पूछा ज़रूर कि क्या सचमुच Baal Bhagwaan को सब कुछ पता है? आगा, पीछा। मास्टर जी का जवाब सुनने के लिए और बैठक बाज भी पास सरक आए। उन्होंने डपटा, देख आकाशवाणी, तुझे सच झूठ से क्या मतलब? दुकान जो चल निकली है, एक पक्का कमरा जो बन गया है, क्या तेरे बाप ने मरते हुए छोड़ा था? Baal Bhagwaan की कृपा से ही तेरे ग्राहक बड़े हैं ना? क्यों? लाला के मुँह पर डर से ताला लग गया। मास्टर जी समझाते हैं, देखो, धर्म के नाम पर हर हिंदुस्तानी डरपोक और बेवकूफ़ होता है। अरे, जब प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति तक साधुओं, बाबाओं और तांत्रिकों में विश्वास करते हैं तो आम लोगों की तो बात ही छोड़ दो। याद नहीं, बिहार का एक मुख्यमंत्री दस अंगूठियाँ डालता था, किसी बाबा ने चक्कर चलाया था। हो सकता है कि पैर की दस उंगलियों में भी दस अंगूठियाँ डालता हो। लेकिन ऐसा क्यों है? लोगों को अपने हाथों की ताकत पर विश्वास क्यों नहीं? कॉलेज में पढ़ रहे एक लड़के ने पूछा, जिसे साम्यवाद की नई नई हवा लगी है। मास्टर जी जानते हैं कि जिस दिन नौकरी पाने के लिए हज़ारों की रिश्वत देगा, ये लाल रंग अपने आप धुल जाएगा। फिर भी उसे समझाते हैं, कौन से हाथों की ताकत की गलती तुम्हें लग गई है? देखा नहीं, इस देश के लोग हाथों में लाठी पकड़ते हैं, लेकिन मारने के लिए नहीं, सहारे के लिए। और फिर भाई दिनकर जी कह भी गए हैं, बल्कि लिख गए हैं, हारे को हरि नाम। बैठक बाजों के कानों के दरवाजे एकदम चौकस हो गए। मास्टर जी ज़रूर कोई चस्के वाली बात सुनाएँगे। मास्टर जी, ये दिनकर जी कौन थे? अरे भाई, कभी दो आखर भी पढ़ लिया करो। हमारे राष्ट्र कवि कहलाते थे, जब तक एमपी थे, कई कमेटियों के कुर्सीपति थे, इंद्र की कॉल गर्ल्स पर लिखते रहे हैं। उनका एक काव्य पढ़ो कभी, उर्वशी, मज़ा आ जाएगा।
ये कॉल गर्ल्स क्या बला होती है जी? लाले ने चटकारा लेकर पूछा। होती है तेरी माँ। अरे रंडियाँ, आजकल जैसे कॉल गर्ल्स को इस्तेमाल करके काम निकलवाया जाता है, स्वर्ग का राजा इंदर अपनी अप्सराओं को वैसे ही काम निकलवाने के लिए काम में लाता था। अच्छा फिर क्या हुआ? बेचारे जब रिटायर हो गए, कोठी गई, जहाजों में सफ़र बंद, बस हर बूढ़े हो रहे हिंदुस्तान की तरह सरकार की शरण से निकले और सीधे पहुँच गए भगवान की शरण में। आखिरी किताब लिखी, हारे को हरि नाम। तो भाई तुम ठहरे अनपढ़। अब पढ़े लिखे लोग, मंत्री, नेता, लेखक, कवि तक जब भगवान की महिमा को मानते हैं तो तुम्हारे पेट में मरोड़ लग गए हैं क्या, जो ऐसे सवालों के चक्कर में पड़ गए हो? कान खोलकर सुन लो, मेरी बात गांठ बाँध लो, Baal Bhagwaan नहीं तो तुम भी नहीं। गाँव की सड़कें पक्की बन गई है ना, हाई स्कूल और अस्पताल खुल गया है ना। इतने साल तो नेताओं ने इस गाँव पर कृपा नहीं की, अब की है ना, सिर्फ़ Baal Bhagwaan के कारण। सुसरो सवाल मत पूछो, कानों को हाथ लगाओ और जय जयकार करो, समझे? मास्टर जी पहली बार इतना लंबा बोले, लोग सकता गए, कैसे सीधे हृदय के मास्टर जी बोल रहे हैं। आकाशवाणी उन्हें इशारे से दुकान के अंदर आने को कहता है, ग्लास में थोड़ी सी डालता है, कैंपा मिलाता है ताकि रंग छुप जाए, लोगों को पता न चले, उन्हें पकड़ाता है, लो जी ठंडा पी लो, हम बेवकूफों की वजह से गला मत सुखाया करो। Baal Bhagwaan की ज्यों-ज्यों प्रसिद्धि फैल रही है, त्यों-त्यों पेट भी फैलना फूलना शुरू हो गया है। एक ही शब्द में बात करते हैं, कई बार ठीक, कई बार गलत। जिन लोगों को बताया जवाब गलत निकलता है, वो अपने कर्मों को दोष देकर चुप हो जाते हैं। जिनका जवाब सही निकलता है, वो पुण्य कमाने के लिए और लोगों को भगवान की शरण में भेज देते हैं। फिर इधर की उर्दू की अखबारें चटकारे लेकर ऐसी खबरें छापती हैं और बुज़ुर्ग लोग, दुकानदार तबका अब भी उर्दू की अखबारें पढ़ता है। चटपटी खबर और चटकारे लेने वाली ज़ुबान। और फिर प्रत्येक छोटी मोटी दुकान रेडियो स्टेशन होती है, जहाँ समय विशेष पर नहीं, सारा समय समाचार दर्शन चलता रहता है। हर इतवार लाले की दुकान के आगे कारों, साइकिलों, स्कूटरों की भीड़ होती है। उसके पास अब तीन छोकरे हैं, चाय पानी पिलाते पिलाते हाँफ जाते हैं। अब Baal Bhagwaan को हफ़्ते में सिर्फ़ तीन दिन खाने को दिया जाता है। वीरवार खाना बंद, सोमवार शुरू। दिमाग का ताला बंद है तो क्या हुआ, बाकी इंद्रियाँ तो काम करती है। उसे अब बुधवार को सारा दिन ठूंस ठूंस कर खिलाया जाता है तो पता लग जाता है कि अब कुछ दिन तक रोटी नहीं मिलने की। पेट बढ़ने के साथ साथ भूख के दानव का कद भी बढ़ गया है। झपटते हाथों से रोटियाँ अंदर डालता है तो डालता ही चला जाता है। तीन दिन भूखा रहने की वजह से रविवार को उनके चेहरे पर एक सूखी शांति और पीली चमक होती है। अगले दिन रोटी मिलने की चमक। आँखें फूल गई हैं, जैसे पुतलियाँ चटक कर बाहर आ जाएँगी।
लोग उनकी आंखों की ताव नहीं ला सकते। तरह तरह के सवाल पूछे जाते हैं। दिमाग का ताला हिलता है तो जवाब निकलता है, नहीं तो खाली आंखों से पूछने वाले को देखते हैं। जिसे जवाब नहीं मिलता, बाकी लोग उसे बाहर जाने के लिए कहते हैं। भाई औरों ने भी दुख के निवारण करवाने हैं, अब तुम्हारा काम नहीं होगा तो भगवान कहां से जवाब दें? झूठ बोलने से तो रहे। सबके सामने अब भी Baal Bhagwaan के लिए पैसे स्वीकार नहीं किए जाते, लेकिन मां साथ के कमरे में बैठती है। जो कोई उठता है, पंडित जी इशारे से साथ वाले कमरे में जाने के लिए कहते हैं। पंडिताइन अब मुटिया गई है, बिल्कुल सेठानियों की तरह, मोटी और सुंदर। पेट की भूख और शरीर की भूख अब रोज मिट जाती है, इसलिए होठों पर हमेशा एक घातक मुस्कुराहट थिरकती रहती है। सफेद साड़ी के पल्लू से सिर हमेशा ढका रहता है। भगत या फरियादी जब उनके कमरे में आता है तो सर उठाकर ऊपर देखती है, अपनी घातक मुस्कान का छोटा सा वार करती है और चढ़ावे की रकम अपने आप बढ़ जाती है। चुनाव कभी भी हो सकते हैं। आजकल टिकट लेने वालों की या टिकट न मिलने के भय से त्रस्त छुटके नेताओं की भीड़ अक्सर लगी रहती है। रतन चौधरी का नाम शुरू से Baal Bhagwaan के चमत्कारों के साथ जुड़ गया है। अलग अलग पार्टियों के उम्मीदवार पहले उनके घर पहुंचते हैं। उसकी बैठक भी बड़ी है और Baal Bhagwaan के घर वालों पर उसका प्रभाव भी बड़ा है। लेकिन रविवार को तो सब लोगों के सामने टिकटों की बात नहीं की जा सकती। मास्टर जी, पंडित और रतन चौधरी की गुपचुप मीटिंग होती है। किया क्या जाए? मास्टर जी का ख्याल है कि नेताओं को बुधवार को मिलने दिया जाए, भगवान को हफ्ते में एक दिन खाने को दे दिया जाए, कुछ नहीं होगा। भगवान कभी मरते हैं क्या? पंडित उन्हें बताता है कि भगवान बीमार रहते हैं, कई बार बिस्तर पर ही हग मूत देते हैं। देखा नहीं, पहाड़ जितना तो पेट है, सारा बिस्तरा भर जाता है। रतन में अब तक नेताओं वाले सारे गुण आ गए हैं। ऊंचा नहीं बोलता, गाली नहीं देता, गुस्सा नहीं करता। अब वो आदमी नहीं नेता है। फिर कल ही वो राजधानी से लौटा है। पंडित को समझाता है, देखो पंडित, सारी चिंता मुझ पर छोड़ दो। भगवान बीमार रहते हैं तो पहले क्यों नहीं बताया? कल ही शहर के अस्पताल से बड़ा डॉक्टर ले आऊंगा। उसकी बात खत्म होते ही नौकर अंदर आता है। स्टील के भरे ग्लास सामने रखता है। कांच के ग्लासों में अब नहीं पी जाती। अचानक कोई अंदर आ जाए तो समझेगा कि चाय सुड़की जा रही है। पंडित एक घूंट में ग्लास खाली करता है। रतन नौकर को इशारा करता है और वो फिर ग्लास भर लाता है। रतन जानता है कि पंडित के मुंह जब खून लगा हो तो चाहे जो मर्जी मनवा लो। देखो पंडित, मुझे कल राजधानी से बुलावा आया था। एक बड़े मंत्री को जनता वाले, कांग्रेस वाले और लोकदल वाले टिकट देने को तैयार हैं, लेकिन सवाल तो ये है कि कौन सी पार्टी जीतेगी, उसी का टिकट लेने का फायदा है। तो फिर पंडित ने दूसरा ग्लास खाली करके पूछा, पंडित जी, Baal Bhagwaan चाहें तो वारे न्यारे हो जाएँगे। कुछ बता दें, राजधानी में आपको मकान के लिए प्लाट दिलवा दूँगा। लाखों की कीमत है। प्लाट होगा तो मकान भी बन जाएगा। मास्टर जी को रतन की बात कुछ कुछ समझ आनी शुरू हो गई। सीधा सवाल पूछते हैं, तू क्या सोचता है रतन? अब आपसे क्या छुपाना? लोक दल और कांग्रेस वाले मुझे टिकट देने को तैयार हैं, लेकिन Baal Bhagwaan की आज्ञा के बिना मैं किसी पार्टी का टिकट कैसे ले सकता हूँ? तू तो फिर मंत्री ज़रूर बन जाएगा। पंडित ने तीसरा ग्लास खाली करते हुए कहा, पंडित जी, चुनाव जीत गया तो दो एकड़ ज़मीन Baal Bhagwaan को भेंट करूँगा। कल ही कचहरी में चलकर पक्के कागज़ पर लिखवा लो। पंडित जब नशे में होता है तो सही सोचना शुरू कर देता है। किसी जंगली जानवर की तरह उसके दिमाग में घात प्रतिघात की क्रिया शुरू हो जाती है। लड़के को पेट की बीमारी लग गई है, कभी भी मर सकता है। राजधानी की चमचमाती सड़कें और खूबसूरत कोठियों ने उसके दिमाग पर अभी से कब्जा जमा लिया है। चौथे ग्लास को वो अनदेखा कर रहा है। मास्टर जी सलाह देते हैं। ऐसा करते हैं कि एक महीने के लिए Baal Bhagwaan के दर्शन बंद। अखबार में रतन चौधरी खबर निकलवा देगा कि भगवान ने समाधि लगा ली है। एक महीने किसी को दर्शन नहीं देंगे। टिकट तो एक महीने में बट ही जाएँगे। पंडित चौथा ग्लास गटकता है और उठ खड़ा होता है। मास्टर ठीक कहता है, ये मौका फिर नहीं आना। अब बीवी को मनाने के लिए उसके दिमाग में घात प्रतिघात चल पड़े हैं। पहले प्यार से बात करूँगा, नहीं मानेगी तो जूता। हाँ, जूता ही पीर है बिगड़े तिगड़ों का। लेकिन ये ज़रूरी थोड़ी है कि लड़का जो बात मंत्री को बताएगा वो सच निकले। फिर कौन देगा राजधानी में प्लॉट और क्यों देगा रतन दो एकड़ ज़मीन? नहीं, वो ज़मीन के पक्के कागज़ रतन से पहले मांगेगा। रही प्लॉट की बात तो उसे पता है कि किस मंत्री से रतन की साठगांठ है। पिछले तीन बार वो चुनाव जीत चुका है, तीनों बार मंत्री बना है, लेकिन मुख्यमंत्री अब तक नहीं बना। और इस बार इस बार वो अपना ये सपना हर कीमत पर पूरा करके रहेगा। फिर चुनाव से पहले विरोधी दल वाले अक्सर सत्ताधारी दल वालों को ऐसे सब्ज बाग दिखाते रहते हैं। कैसे मारा था बाबू जगजीवन राम को? बेचारा राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री तो दूर, मंत्री भी नहीं रहा। दूध से मक्खी की तरह बाहर छिटक गया। रास्ते में पंडित ने लाले की दुकान से दो किलो लड्डू लिए, जेब में से पैसे निकालने के लिए हाथ डाला, लेकिन लाले ने दोनों कान पकड़कर कहा, ओ बख्शो पंडित जी, क्यों मुझ पर पाप चढ़ाते हो? Baal Bhagwaan के कदमों में मेरी भेंट है। वो जब घर की तरफ़ बढ़ा तो दिल में संदेह के कांटे उगने शुरू हो गए। क्या सचमुच लड़के में कोई दैवीय शक्ति आ गई है? इतने लोग उसे भगवान मान बैठे हैं। कहीं लड़के को उसकी चालों का पता चल गया तो? फिर उसने ज़मीन पर ज़ोर से पैर पटक कर शक के इन कांटों को कुचल दिया। अपने आप को गाली निकाली। तो कुत्ते के थोड़ी सी भी पिएगा तो वाही तबाही सोचेगा। सिद्धड़ कहाँ का भगवान? बिस्तर पर तो टट्टी पेशाब निकल जाता है। थू!
चला ले, जितने दिन चलता है ये खोटा सिक्का। घर पहुँचने से पहले ही राजधानी की चमचम करती सड़कें उसके दिमाग में फिर घुस आईं। बड़े लड़के ने आठवीं पास कर ली है। कल ही रतन से कहेगा कि मंत्री से कहकर पहले उसे नौकरी दिलवाए, तभी भगवान से आगे की बात होगी। एक बार ये बेवकूफ़ी भरी बात दिमाग में आती ज़रूर है कि Baal Bhagwaan से पूछकर वो खुद क्यों न चुनाव लड़े। थू, वो मुँह से इस बदबू को बाहर थूकता है। लड़का खा रहा है। थाली में रोटियों का छोटा सा पहाड़ है। वो रोटी उठाता है, दो टुकड़े करता है। दोनों हाथों में दो गोल गेंदें बनाता है। एक गेंद मुँह में डालता है, अध चबाए ही इसे अंदर धकेलता है और दूसरी गेंद बनी रोटी मुँह में डाल देता है। ये डर अब भी उसके दिल में घर करके बैठा हुआ है कि कोई उसकी रोटी चुरा लेगा। पिता के हाथ में उसने बड़ा लिफाफा देख लिया है। कुत्ते की तरह नाक फुलाकर गंध लेने की कोशिश कर रहा है कि इसमें क्या है। पिता अंदर से थाली लाता है, लिफाफे से आधे लड्डू निकालकर उसमें रखता है और लड़के के आगे रख देता है। लड़का रोटियों की थाली को देख रहा है, लड्डू से भरे थाल को देख रहा है। कहीं कोई रोटियाँ तो नहीं उठा लेगा? पिता उसे कहता है, दोनों खा ले। लड़के की आँखों में कुछ न समझने का भाव देखता है। दोनों थालियाँ उसके बिल्कुल पास सरकाता है। लड्डू, रोटी, दोनों खा ले। लड़का झपाटे से लड्डू उठाता है और पूरा का पूरा मुँह में डाल लेता है। फिर रोटी उठाता है, लड्डू को उसमें लपेटता है, मुँह खोलता है। इतना बड़ा गोला अंदर नहीं जा सकता, वो और ज़ोर लगाता है। अब मुँह किसी गुफा के द्वार जैसा लग रहा है। दूसरे हाथ की उंगलियों से गोले को दबा दबा कर अंदर धकेल रहा है। पिता को उबकाई आती है, वो मुँह पर हाथ रखता है और अंदर चला जाता है। बेटी रसोई में ही बैठी खा रही है। लड़के कहाँ हैं? पूछने पर पत्नी बताती है कि शहर गए हैं नई फ़िल्म देखने। बारह बजे के बाद आएँगे। वो बेटी को कहता है जल्दी जल्दी खा और भाई के कमरे में जाकर सो। उसकी तबीयत खराब हो तो आवाज़ देना। बिस्तरा गंदा करे तो मत जगाना, सवेरे साफ़ हो जाएगा, समझी? लड़की हाँ में सर हिलाती है। उसे पता है कि पिता जब जल्दी सो जाने के लिए कहता है तो कुछ होता ज़रूर है। उनके कमरे से माँ की हाय हाय और सीसी की आवाज़ें कितनी देर तक आती रहती हैं। बाप पता नहीं माँ को इतना क्यों मारता है। पिता उसे घूर रहा है, वो और रोटी नहीं मांगती। हालाँकि एक फुलके की भूख उसे अभी और है। वो उठकर भाई के कमरे में चली जाती है। बीवी तिरछी मुस्कान फेंकती है। रोटी दूँ कि पहले ठर्रा चढ़ाना है? शराब पीने को वो हमेशा ठर्रा चढ़ाना कहती है। नहीं, खाना डाल, आज दिल नहीं कर रहा। वो जवाब में पूरी मुस्कुराहट फेंकती है। रहने दो, रत्ने मोचे के घर ही काम कराए हो, मुझे बनाया मत करो, मैं तुम्हारी रग रग जानती हूँ। वो बनावटी गुस्से में डांटता है, भाषण बंद कर जल्दी कर, नहीं तो मैं यहीं। अच्छा अच्छा चुप हो जाओ, लड़की जागी हुई है, आवाज़ उस कमरे तक पहुँच जाती है। तुम बोलते जो इतना हौले हो। वो दोनों बड़ी देर से साथ साथ लेटे हैं, लेकिन आज पति किसी तरह की नोच खसोट नहीं कर रहा। बड़े प्यार से उसके जिस्म के हर हिस्से पर हाथ फेर रहा है, इतने हौले जैसे वो कांच की बनी हो।
उसे अच्छा तो लग रहा है, लेकिन मज़ा नहीं आ रहा। क्यों? आज सोना नहीं है क्या? सारी रात ऐसे ही गुजारने का इरादा है? उसने पति की बाह पर काटा। पति ने उसके बालों को मुट्ठी में लिया, झटका दिया और उसका सिर अपनी छाती पर रख लिया। दर्द हुआ, लेकिन मीठी सिसकी में बदलता हुआ। अब वो उसके बालों की जड़ों को खुजला रहा है। सुन, राजधानी रहना है? रतन मुफ़्त का प्लाट दिला देगा। रतने को क्या आन पड़ी जो हमें प्लाट दिलाएगा? ये जवाब देते हुए सबसे पहले राजधानी की लक दक करती सड़कों के किनारे लगे गुलमोहर के पेड़ों के सिंदूरी फूल उसकी आँखों में उतर आए। Baal Bhagwaan के प्रताप से बड़े लड़के को नौकरी तो मिल ही जाएगी। उसे अभी इसी क्षण अपना गाँव गंदा और बू भरा लगना शुरू हो गया। लेकिन जब वो ये बात सुनती है कि अब लड़के को लगातार भूखा रहना पड़ेगा तो चुप हो जाती है। सिर उसकी छाती से उठाती है और तकिए पर रख लेती है। कुछ नहीं होगा, तू क्यों जी को लगाती है? पहले भी तो भूखा ही रहता था। फिर रतन कल शहर के बड़े अस्पताल से बड़ा डॉक्टर लेकर आएगा। राजधानी में मकान और बेटे के भूखा रहने में से मकान का चुनाव करने को उसका दिल चाह रहा है। पति महसूस करता है कि उसका अकड़ा शरीर ढीला हो रहा है। वो पास सरक आई है। वो उसकी पीठ का मांस अपनी मुट्ठी में भरता है और ज़ोर से मसल देता है। अब वो लगातार उसे चाट रही है, गर्मा गई मादा की तरह। पति उसके उभारों में दांत खुबोता है। अब नशीली आवाज़ में और ज़ोर से काटो कहती है और पति के दांत मांस में खुब जाते हैं। देखो, लड़कों को भी ताकीद कर दो कि उसे खाने को कुछ नहीं मिलेगा। बिल्कुल भूखा रहना चाहिए। वो भूखे पेट ही सच बोलता है। अच्छा अच्छा आओ ना। पत्नी अगली सीढ़ी पर चढ़ने के लिए करवट बदलती है। साथ के कमरे से बेटी की आवाज़ आती है। माँ, इसने बिस्तर गंदा कर दिया। तभी उसी क्षण उसके दिल में जहर का कांटा उठाता है। भगवान ऐसों को संभाल ही ले तो अच्छा। लड़की को कहती है, सो जा, सुबह साफ़ करूँगी। नहीं, यहाँ बहुत बदबू है, अभी करो। पंडित गरजता है, वो एक कुत्ते दी, बकबक बंद करती है कि मैं आऊँ फिर? लड़की चुप, लेकिन माँ की तेज नाक में तीखी बदबू सरसरा के घुसती आ रही है। हालाँकि बीच का दरवाज़ा बंद है। पति दूसरी सीढ़ी चढ़ता है। वो उस क्षण बेटे और मकान दोनों में से मकान का चुनाव कर लेती है। बेहोश हो रही आवाज़ में कहती है, ठीक है, इसका खाना पीना बंद, तुम फ़िक्र मत करो, लड़कों को मैं सब समझा दूँगी। पति हाफ गई आवाज़ में डपटता है, चुप कुत्ती, मुर्दों की तरह क्यों पड़ी है? हिल। रतन अपनी मोटरसाइकिल पर शहर से बड़े डॉक्टर को लाया है। वो Baal Bhagwaan की पूरी जाँच पड़ताल करता है, पूछता है कि क्या टट्टी में खून आता है? माँ हाँ में सर हिलाती है। क्या कै करता है तो खून आता है? माँ हाँ में सर हिलाती है। फिर ये भी बताती है कि लड़का सारा दिन खाता रहता है।
डॉक्टर को Baal Bhagwaan के चमत्कारी होने का पता है। ये भी पता है कि रतन की पहुंच ऊपर तक है। वो उसे बताता है कि लड़के के पेट में फोड़ा है, अल्सर, ऑपरेशन जल्दी चाहिए, फिर उसे सारा दिन लिटाए मत रखो, खूब घूमने दो, जो रोटी अंदर जाती है वो जहर बन जाती है। पंडित उसे जवाब देता है कि भगवान घर से बाहर नहीं जा सकते, जो दवाई देनी है दे दो। पिता को पता है कि लड़के को अगर वो घूमने देगा तो वो दूसरे लड़कों के साथ खेलेगा और लोगों का विश्वास उसके भगवान होने से उठ जाएगा। फिर सिद्धड़ है, उल्टा शुल्टा बाहर बोल देगा तो मिल चुका राजधानी में मुफ्त मकान। डॉक्टर इस सारे खेल को समझता है। उसका चेहरा तन जाता है। रतन उसे बाहर आंगन में ले जाता है, बड़े मंत्री वाली बात बताता है। रतन का बड़े मंत्री से रसूख है, ये सुनते ही डॉक्टर को अगले साल सिविल अस्पताल में ट्रांसफर की बात याद आ जाती है। जो रौब दाब माल मत्ता सिविल अस्पताल में है, सब धरा का धरा रह जाएगा अगर किसी कस्बे के बड़े अस्पताल में बदली हो गई। फोड़ा महीने में फट भी सकता है, नहीं भी फट सकता, और ये एक महीना अब उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। वो अंदर आता है और कहता है, फिक्र की बात नहीं, मैं अभी इलाज शुरू करता हूं, असर नहीं हुआ तो फिर ऑपरेशन की सोचेंगे। हाँ, मैं अस्पताल से दवाइयां भेज दूंगा, कंपाउंडर सुबह शाम टीका लगाने आ जाया करेंगे, कोई डर की बात हो तो मुझे बुला भेजें। पंडित फीस के पैसे निकालने के लिए जेब में हाथ डालता है। ना पंडित जी, मुझे भी पुण्य कमा लेने दो, Baal Bhagwaan को पहले अच्छा कर लूं, फिर आपसे लड्डू खाऊंगा। लड़के को पांच दिन से खाने को कुछ नहीं मिला। उसके कमरे में भाइयों का, बहनों का, भक्तों का, सबका जाना बंद है। पंडित कमरे के बाहर सर्दियों की धूप में बैठा पहरा देता है। बाहर से गुजरने वालों को वो हमेशा आंख बंद किए बैठा दिखाई देता है। Baal Bhagwaan ने समाधि लगाई है, देखो, पिता भी सारा दिन मंत्र पढ़ता रहता है, क्यों न हो, ब्राह्मण है, तब ही तो करेगा। अंदर से हर थोड़ी देर में रोटी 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 ये शब्द दरवाजे पर दस्तक देते हैं, लेकिन लड़के को सिर्फ नींबू पानी दिया जाता है। मास्टर जी ने बतलाया है, गांधी जी तो दो दो महीने भूख हड़ताल पर रहे, बस नींबू पानी पीते थे। देख लो, कुछ हुआ? लक्कड़ की तरह हो गया था जिस्म, रोटी कोई जरूरी थोड़े ही है। Baal Bhagwaan को कुछ नहीं होगा। रतन बता गया था कि आज रात अंधेरा पड़ने पर बड़ा मंत्री आएगा। शायद भगवान आज ही सच बात बता दें। बस कल से खाना शुरू। बंद दरवाजे के अंदर से ठक ठक की आवाज आती है। पंडित झटके से उठता है तो लड़का बिस्तरे से उठकर दरवाजे तक आ गया है। रोटी रोटी रोटी। वो दरवाजा खोलता है, लड़के की गर्दन में पंजा डालता है और उसे घसीट कर तख्त पोश के पास ले जाता है और गुर्राता है, लेट जा।
लड़का डर और भूख से कांप रहा है। दोनों उसकी आंखों के रास्ते बाहर निकल रहे हैं। बाहर गली से मास्टर जी की आवाज आती है, पंडित जी, रतन के यहाँ चलना है, मंत्री जी पहुंच गए हैं, चलो लिवा लाएं। पंडित बाहर जाते हुए जल्दी में Baal Bhagwaan के कमरे को ताला लगाना भूल जाता है। छोटी बहन अंदर आती है, भाई के सिर के पास बैठती है, उसके माथे पर हाथ रखती है। अंगारों की तरह तप रहा है, तेज बुखार है, सिर दबाना शुरू कर देता है। सिर दबाना शुरू कर देती है। भाई उसकी कलाई पकड़ता है, भूख भरी आंखों से उसे देखता है और मरियल आवाज में कहता है, भूख, रोटी। बहन को पता है कि घर में क्या हो रहा है। उसे पता है कि भाई को इतने दिनों से भूखा क्यों रखा जा रहा है। वो फूट फूट कर रोना शुरू कर देती है। भाई अब भी उसकी ओर लगातार देखे जा रहा है। बहन को उसकी आंखों में रोटियां ही रोटियां दिखाई देने लगती हैं। पिता मारेगा, राक्षस की तरह मारेगा, लेकिन अभी वो छोटी है, उसका दिल लालच के पास गिरवी नहीं। वो भागकर रसोई जाती है और अपनी छोटी सी चुन्नी में रोटियों का ढेर छुपा लाती है। खा ले, जल्दी खा ले, बापू आ गया तो जान निकाल देगा। लड़का अब पंजों के बल अध बैठा है। बहन रोटियों के टुकड़े करती है और वो दबाता जाता है। बिना सब्जी की रोटियां गले में फंस रही है। उसका मुंह धीमे चल रहा है। जल्दी खाओ, बापू आया कि आया। लड़का डरी डरी आंखों से दरवाजे की तरफ देखता है। पूरी की पूरी रोटी की एक गेंद बनाता है और उसे मुंह के अंदर ठेलता है। बहन पानी का ग्लास उसके मुंह से लगाती है। वो छोटा घूंट मारता है, ग्लास परे ठेलता है। पानी नहीं, रोटी। अब वो दोनों हाथों से रोटियों के टुकड़े टुकड़े करके मुंह में ठूंस रहा है। घर के बाहर पैरों की आवाजें आती हैं। बहन उसके आगे से रोटियां उठाती है, चुन्नी से उसका मुंह पोंछती है और उसे लिटा देती है। रसोई की तरफ भागते हुए कहती है, बताना मत, नहीं तो शामत आ जाएगी। मंत्री, पंडित, मास्टर जी और रतन अंदर आते हैं। रतन मास्टर Baal Bhagwaan के पैरों को माथे से छूते हैं। मंत्री कुछ अतिरिक्त देर तक भगवान के पैरों पर सिर को रखे रहता है। उसके चेहरे पर मांस की परत दर परत चढ़ी है और चिकनी चमड़ी किसी फिसलन वाली जगह की तरह हो रही है। वो टोपी उतारकर हाथों में पकड़ता है और खादी के छोटे तौलिए से चेहरा साफ करता है। उसे गर्मी, सर्दी, हर मौसम में पसीना आता है। अखबार वाले उसके बारे में ये मुहावरा कभी भी इस्तेमाल नहीं करते कि मंत्री के पसीने छूट गए। भगवान की मां अंदर आती है और बेटे के सिरहाने बैठ जाती है। उसके सुनहरे सेब जैसे चेहरे को देखते ही जाने क्यों मंत्री को अपनी पत्नी का पुराना पड़ गया जूते के चमड़े सा सूखा और सख्त चेहरा याद आ जाता है। उसके बारे में प्रसिद्ध है कि न सीधा पूछता है न सीधा जवाब देता है। विरोधी पक्ष वाले, अखबार वाले सिर धुनते रह जाते हैं अपने सवालों का जवाब समझने के लिए।
पिछले दोनों चुनावों में वो जीता है, दोनों बार मंत्री बनाया गया है, लेकिन मुख्यमंत्री हमेशा उसे मरियल और बांझ विभाग देता है, शिक्षा या स्वास्थ्य। हालाँकि विरोधी दल के लोगों के किले को तोड़ने फोड़ने में उसे महारत हासिल है। लेन देन वही करता है, उन्हें दल बदलवाने के लिए। विरोधी दल वालों ने उसका नाम चलता फिरता बैंक रखा हुआ है। वो Baal Bhagwaan की माँ से कहता है माता जी आप तो भगवान को लेकर राजधानी आ जाएँ। जब जब देश पर कोई संकट आएगा, भगवान से सलाह ले लेंगे। सरकार की तरफ़ से मकान के लिए जगह हम दिलवाएँगे। देखो, जैसी Baal Bhagwaan की आज्ञा, उसने साड़ी का पल्लू ठीक किया, अपनी तिरछी मुस्कान का वार करते हुए। उसके सुच्चे मोतियों से दांत देखकर मंत्री को कीलों से काले अपनी घरवाली के दांत याद आ गए। जैसी आपकी मर्ज़ी होगी, कोई भगवान की मर्ज़ी अलग थोड़े ना होगी। हम लोग वहाँ पर मकान बनाने का भी कोई न कोई हीला कर लेंगे। Baal Bhagwaan की कृपा हो जाए तो सब काम सिद्ध समझें। पंडित को लगता है कि लड़के का मुँह दो तीन बार हिला है। कहीं इसे किसी ने कुछ खाने को तो नहीं दे दिया, लेकिन किसकी हिम्मत है? वो खड़े खड़े खाल नहीं खींच लेगा। मंत्री दोनों हाथ जोड़कर भगवान को बताता है, चुनाव आ रहे हैं, जनता जीतेगी, लोकदल जीतेगा या कांग्रेस जीतेगी, मैं किस पार्टी से जीत सकता हूँ? इतना लंबा वाक्य लड़के के दिमाग के बाहर ही चक्कर काटता रहा। हाँ, जीतना शब्द बंद दिमाग के ताले पर खटखट करता रहा। दिमाग से संकेत आ रहे हैं। शब्द सुना हुआ है, पहले भी किसी ने कहा है। शब्द धीरे धीरे खिसक कर होठों पर आ बैठा। लड़का उसे कसकर पकड़ता है कि कहीं फिसल न जाए। आवाज़ का धक्का देता है और शब्द बाहर को उछलता है। वो बोलता है, जीता। पंडित, मास्टर और रतन तीनों के चेहरों पर गुलाब फूट पड़ते हैं। मास्टर मंत्री से कहता है, भगवान ने बता दिया है, आपकी जीत होगी। मंत्री खेला खाया हुआ है। इतनी जल्दी तो उसने कभी खुद पर भी विश्वास नहीं किया। मास्टर जी, सवाल मेरे जीतने का नहीं है। पार्टी कौन सी जीतेगी जिसकी सरकार बनेगी? मास्टर जी उसे समझाते हैं। भगवान तो बस एक ही शब्द में जवाब देते हैं, पार्टी चाहे जो जीते, सरकार तो कांग्रेस की ही बनेगी। ये कोई बंगाल तो है नहीं कि जो पार्टी जीते उसी की सरकार बन जाए। मंत्री अब कच्चा चबा जाने वाली आँखों से मास्टर को देख रहा है। ये साले पढ़े लिखे लोग ही देश का नुकसान करते हैं। तभी अंग्रेज़ों के वक्त इतनी पढ़ाई नहीं थी। कैसे शांति से राज कर गए? अनपढ़ का क्या? सरकार ने जो कहा सतवचन। रतन भाप जाता है कि मंत्री को बुरा लगा है। विधायक बनने का उसका सपना हिल जाता है। वो मंत्री को सलाह देता है कि आप छोटा सा सवाल करें। भगवान लंबे सवालों का जवाब नहीं देते, इशारों में बात करते हैं। मंत्री अपने चेहरे से गुस्सा उतारता है और उसकी जगह घी के डिब्बे वाली चिकनी मुस्कान चेहरे पर लाता है।
हाथ जोड़कर सवाल पूछता है, भगवान, जनता, लोकदल, कांग्रेस। अब लड़का बिल्कुल घबरा गया है। बाकी लोग तो एक बार उसके बोलने पर उठ जाते हैं। ये आदमी नहीं उठ रहा। ज़रूर इसी ने इसका खाना बंद किया है। वो आँखें बंद कर लेता है। उसका शरीर कांपता है। पिता तो जानता है कि लड़का एक बारी में नए शब्द न समझता है, न बोल सकता है। वो दोहराता है, जनता, लोकदल, कांग्रेस। तीनों शब्द अब हिंसक पशु का रूप धारण कर लेते हैं। लड़के के दिमाग पर एक साथ आक्रमण कर देते हैं। लड़के के सिर में पंजे गड़ जाते हैं। इन्हें परे छिटकाने के लिए वो ज़ोर ज़ोर से सिर हिलाना शुरू कर देता है। लेकिन पंजे मांस में गड़ गए हैं। वो थक जाता है और सर हिलाना बंद कर देता है। वो मंत्री की ओर देखता है और आँखें मूंद लेता है। थोड़ी देर सब लोग उसके बोलने का इंतज़ार करते हैं, लेकिन वो चुप है। उसकी सांस अब समतल चल रही है। माँ बाप को पता चल जाता है कि वो सो गया है। पंडित कहता है, भगवान ने समाधि लगा ली है, अब जवाब नहीं देंगे, आप लोग फिर आएँ। सब उठ पड़ते हैं और मंत्री लड़के की माँ के आगे हड्डी फेंकता है। जिस दिन Baal Bhagwaan मुझे सीधी आज्ञा देंगे, बस समझ लें, उसी दिन मैं भगवान को राजधानी ले जाऊँगा। जब आप आज्ञा देंगे, फिर आ जाऊँगा। पंडित उन्हें बाहर तक छोड़ने जाता है। माँ के दिमाग से राजधानी की सड़कें और सिंदूरी फूलों के पेड़ बाहर सरकने लग पड़ते हैं। बड़े भाई और छोटी बहन कमरे में आ जाते हैं। बड़े लड़के के पूछने पर माँ बताती है कि Baal Bhagwaan ने कोई जवाब नहीं दिया। पंडित अंदर आता है, सारे परिवार को उस कमरे में खड़ा देखकर गरजता है। क्यों? तुम सारे यहाँ क्यों खड़े हो? तुम्हारी माँ का नाच हो रहा है क्या? उसकी गरजती आवाज़ सुनकर लड़का आँखें खोल लेता है। पिता उसे शब्द रटाने की कोशिश करता है। बोल जनता। लड़के को पता है कि वो बोलेगा तो रोटी मिलेगी। बड़ा भाई कहता है, बोल जनता। लड़का जवाब देता है, जनता। अब बोल लोकदल। लड़के की नाक फूलती है, उसे रोटियों की बास आनी शुरू हो जाती है। वो बोलता है, लोकदल। पंडित का, बड़े भाई का और माँ का चेहरा खिल जाता है। पंडित बोलता है, अब बोल कांग्रेस। छोटी लड़की पिता को कहती है, बापू, कांग्रेस नहीं कांग्रेस, ग के पैर में र पड़ता है। वो भाई से कहती है, बोल कांग्रेस। लड़का इस शब्द से कुश्ती करना शुरू कर देता है, लेकिन होठों पर आना तो दूर, शब्द दिमाग के ताले पर खटखट भी नहीं कर पाता। उसकी आँखों से आँसू बहने शुरू हो जाते हैं। बड़ा भाई कहता है, बोल कांग्रेस। लड़का जवाब देता है, रोटी, भूख। पिता तेज़ी से रसोई में जाता है, रोटियों का ढेर थाली में रखकर लौटता है। थाली उसकी चारपाई से दूर रख देता है। लड़का उठने की कोशिश करता है। वो किसी डरे हुए कुत्ते की तरह रोटियों को देखता है। आसपास खड़े लोगों को देखता है। वो जीभ से होठ चाट रहा है। बोल, कांग्रेस कांग्रेस कांग्रेस, सारी रोटियाँ दूँगा, लड्डू भी दूँगा।
माँ कहती है कि क्यों पीछे पड़े हो उसके, उससे नहीं बोला जाएगा। ओए चुप कुत्ती, तीनों शब्द इसको रटाने हैं, पक्के याद कराने हैं। अगले हफ़्ते तेरा खसम मंत्री फिर आएगा, जब तक इसने ये शब्द याद न किए तो ले लेना मकान राजधानी में। बड़ा भाई गुस्से में उसे कहता है, बोल कांग्रेस कांग्रेस। लड़के के पेट का फोड़ा हिल रहा है, दिमाग का ताला हिल रहा है, सारा शरीर हिल रहा है। अब उसकी जीभ लगातार होठों को चाट रही है, लपलपा रही है। उसकी सारी इंद्रियाँ, सारा भूख का भय उसके होठों के आसपास घूम रहा है। वो फिर ज़ोर लगाता है और आवाज़ निकलती है, कॉन्ग कॉन्ग नहीं, कांग्रेस, बोल कांग्रेस कांग्रेस, कुत्ते कांग्रेस। वो माँ की ओर देखता है, पेट का गोला गले की तरफ़ बढ़ रहा है। माँ रोटी, भूख। वो भागकर लड़के से चिपक जाती है। छोटी बेटी रोटियों का थाल उसे देने के लिए उठती है तो बाप बेटी को लात मारता है। वो गिरती है और छनन की आवाज़ के साथ थाल नीचे गिर जाता है। रोटियाँ कमरे में बिखर जाती है। माँ और कसकर लड़के से चिपक जाती है। इसे रोटी खाने दे, तू राक्षस है राक्षस, तुझे कीड़े पड़ेंगे। पति उसे बालों से पकड़ता है, घसीट कर चारपाई से नीचे फेंकता है। अब वो लड़के के सिर पर खड़ा है। उसकी लाल लाल आँखें सुलगते हुए अंगारों की तरह लड़के की चमड़ी जला रही है। वो गरजता है, बोलता है, बोल कांग्रेस, वरना आज मैं तेरा खून कर दूँगा। बोल कांग्रेस। लड़का उठकर बैठ गया है। उसका गला फूल गया है। सारी की सारी जीवन शक्ति गले में अड़ाई है। बाप गरजता है, भाई गरजता है, बोल कांग्रेस। लड़का मुँह खोलता है, पेट का गोला और कांग्रेस दोनों उसके होठों तक आते हैं। वो ज़ोर लगा रहा है, पेट का गोला मुँह में फटता है, वो नीचे गिर जाता है। मुँह किसी काली गुफा के द्वार की तरह खुलता है और फ फ फ फ की आवाज़ के साथ गोला फूटता है। खून की कै होती है, छींटे छिटकते हैं। वो ज़मीन पर गिरा लगातार हाथ पैर पटकता रहता है। रोटी की ओर सरक रहा है। फ फ फ फ, दूसरा गोला फूटता है। खून का छोटा सा दरिया कमरे में फैल रहा है। किसी गर्दन कटे जानवर की तरह वो धीरे धीरे हिलना बंद कर देता है। उसके खुले मुँह से खून की मोटी सी लकीर अब भी बाहर बह रही है, कमरे में फैल रही है।